दोस्तों फाइनली JNU Entrance Exam का आंसर की एनटीए ने रिलीज़ कर दिया है। मैं आपको बता दूं कि आंसर की के साथ ही आपको क्वेश्चन पेपर भी मिलेगा, तो आप क्वेश्चन पेपर को भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके साथ ही अगर आपको लगता है कि किसी क्वेश्चन को अपने को चैलेंज करना चाहिए तो वो भी आप कर सकते हो, बट उसके लिए आपको जो है वन थाउजेंड पे करना होगा। उसका सिस्टम अलग है, वो भी मैं आप, अभी आपको जो है यहाँ पर बता दूंगा। ओके, तो आपको आंसर की कैसे चेक करनी है उसके बारे में हम लोग सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं। तो मैं आपको बता दूँ कि आपको सबसे पहले एनटीए की वेबसाइट पर आना होगा और एनटीए की जो मेन वेबसाइट है वहाँ पर आपको शो नहीं करेगा, बट ये जो वेबसाइट आप देख पा रहे होंगे एनटीए प्लस JNU का जो वेबसाइट है J N U exams dot N T A dot N I C dot in. Okay, वैसे इस वेबसाइट का लिंक इस Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा ताकि आप लोग जो है डायरेक्ट इस पेज पे विजिट कर सके। देखिए यहाँ पर आने के बाद आपको दो ऑप्शन दिख रहे होंगे। ये जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है display question paper challenge answer key. Okay, simply आपको इस पर क्लिक करना है, लेकिन इस पर क्लिक करने से पहले मैं आपको इस नोटिस के बारे में बता देता हूँ, क्योंकि यहाँ पर साथ में ही नोटिस भी रिलीज़ करा है एनटीए ने। तो ये रहा वो नोटिस, आप लोग यहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हो। मैंने इसे ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। सो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि इसके अंदर क्या इंपॉर्टेंट दिया गया है। देखिए ये नोटिस जो है आपका इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि आपका जो आंसर की है ये बाईस तक ही यहाँ पर अवेलेबल रहेगा, टेन पी एम तक। ओके, यानी कि बीस से लेके बाईस के बीच ही अवेलेबल रहेगा। उसके बाद आपको जो है शायद यहाँ से डाउनलोड करने का ऑप्शन या चैलेंज करने का ऑप्शन ना मिले तो आप लोग जो है टाइम रहते ये सारी चीज़ें कर लीजिएगा। वैसे ऑलरेडी एनटीए ने एक दिन यहाँ पर लेट रिलीज़ करा है इस नोटिस को, क्योंकि आज हो चुका है इक्कीस और कल है बाईस, तो यानी कल का ही दिन आपके पास है। तो यहाँ पर इन लोगों की ये गलती है, पता नहीं क्यों ये कर रहे हैं। और अगर आपको चैलेंज करना आंसर की को तो यहाँ पर देखिए वन थाउजेंड आपको पे करना पड़ेगा, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा लग रहा है। हालांकि अगर ड्यू का बात करूँ तो इतना फ़ी वहाँ पर नहीं रखा गया, पता नहीं ये JNU के पीछे ही क्यों पड़े हुए हैं। चलिए छोड़िए इस नोटिस के बारे में इतना ही है दोस्तों। एंड हम लोग चलते हैं अभी फ़िलहाल आपका जो वेबसाइट है मेन वेबसाइट, उस पर हम लोग विजिट करते हैं। तो मेन वेबसाइट पे आने के बाद दोस्तों सिंपली आपको जो है यहाँ पर display question paper challenge answer key पे सिंपली करना है क्लिक। जैसे आप लोग क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने शो करेगा। यहाँ पर आपको घबराने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड के जरिए भी ये लॉगिन करने के लिए बोल रहा है। लेकिन ये जो नीचे वाला ऑप्शन है सिंपली आप लोग इस पर क्लिक करेंगे अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है तो ठीक है। वैसे आप इस पर ही क्लिक कर लीजिएगा। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन हो जाएगा, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने शो करेगा। तो यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर फिल करना है, यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ फिल करना है और ये जो सिक्योरिटी पिन यहाँ पर दिया गया है ये सिंपली आपको फिल करके साइन इन करना है। तो मैं सारा प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट करता हूँ और उसके बाद डैशबोर्ड में लॉगिन करके आपको बताता हूँ। ओके, तो दोस्तों मैंने यहाँ पर अपने डैशबोर्ड में लॉगिन कर लिया है और लॉगिन करने के बाद आपका जो डैशबोर्ड है उसमें कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। अगर आपने एक दो पेपर, मतलब अगर आपने दो पेपर दिया है या तीन पेपर दिया तो आपका जो आपके जो पेपर है वो यहाँ पर शो करेंगे और आपका जो आंसर की है वो यहाँ पर आपको दिखेगा। ओके, अगर आपको यहाँ पर सिर्फ व्यू करना है तो वो भी आप कर सकते हो, अगर आपको चैलेंज करना है तो वो भी आप कर सकते हो। तो सिंपली आप इस वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो है आपका सारा कुछ दिखाई देगा। ये देखिए, ठीक है, ये इस तरह से आप जो है इसमें अपना जो आंसर शीट है वो चेक कर पाएंगे। ओके, अब देखिए मैं अलग से एक Video अभी शूट करूंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आपको आंसर की को चैलेंज करना है। सो आप लोग इस Video में सिर्फ यही समझ, अ, समझ लीजिएगा कि यहाँ पर आपको आंसर की कैसे चेक करना। ओके, तो सारा कुछ मैंने आपको बता दिया, इस तरह से आप लोग यहाँ पर अपना आंसर शीट चेक करेंगे। ओके, आ, तो दोस्तों इस Video में इतना ही। नेक्स्ट Video जल्दी ही आएगा, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से आंसर ये जो क्वेश्चन है उसे चैलेंज कर सकते हो। ओके, सो इस Video में दोस्तों इतना ही।